इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के टेक्स्ट फंक्शन में सर्च फंक्शन और substitute function के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे सर्च फंक्शन को करेंगे। तो पहले ये समझते हैं कि सर्च फंक्शन होता क्या है। सर्च फंक्शन और फाइंड फंक्शन दोनों एक जैसे ही है और एक जैसा ही काम करते हैं। तो दोनों में अंतर क्या है? तो दोनों में अंतर ये है कि फाइंड फंक्शन जो होता है ये केस सेंसिटिव होता है, यानी ये अपर और लोअर में फ़र्क समझता है। लेकिन सर्च फंक्शन जो होता है केस सेंसिटिव नहीं होता है, यानी चाहे हमने सेल में कोई भी करेक्टर लोअर केस में या अपर केस में लिखा हुआ है उसमें कोई भी फ़र्क नहीं जानेगा। तो यहाँ पे हम सर्च फंक्शन को करेंगे। तो सर्च फंक्शन में ये यहाँ पे टेक्स्ट दिया गया है, तो ये करेक्टर है। यहाँ पे हम सर्च फार्मूला यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ये टेक्स्ट दिया गया है ysgyantech ये लिखा हुआ है। तो इसमें अब हमने यहाँ पे बाई करेक्टर को ढूंढना है, सर्च करना है। तो सर्च करने के लिए हम यहाँ पे सर्च फंक्शन यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया और इक्वल टू ये लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे सर्च ये लिखा, ये सर्च यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया फाइंड टेक्स्ट। तो किस टेक्स्ट को हमने फाइंड करना है, जैसे ये करेक्टर है वाई, इसको फाइंड करना है। तो फाइंड करने के लिए इसको डबल कोड में लिखेंगे। ये डबल कोड, ये वाई लिखा। वाई लिखने के बाद ये डबल कोड बंद किया। बंद करने के बाद कोमा लगाएंगे, ये कोमा लगा हुआ है। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे हम ये देखो, ये जो टेक्स्ट है यहाँ से फाइंड करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद इस ब्रैकेट को बंद करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो ये वाई की पोजीशन बता देगा कि इस पोजीशन पे ये वाई लिखा हुआ है। ये देखो, एंटर प्रेस किया तो ये फर्स्ट पोजीशन पे है। ये देखो, ये यहाँ पे दिया गया है। तो ये वाई हमें बता रहा है कि ये फर्स्ट पोजीशन पे यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद अगर हम ये सर्च करना चाहते हैं कि दूसरा वाई यहाँ पे कहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसको ढूंढने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। लिखने के बाद यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। ये देखो ए थ्री के बाद यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे टू लिखेंगे। ये टू लिखा। टू लिखने के बाद ये देखो, ये जो है ये सेकंड पोजीशन से यहाँ से सर्च करना स्टार्ट करेगा। तो जो भी इसकी पोजीशन होगी सेकंड वाई की, वो हमें यहाँ पे बताएगा। तो यहाँ पे एंटर प्रेस किया। इसके बाद तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे फोर बता रहा है। तो ये देखो वन टू थ्री और ये फोर पोजीशन पे है ये। इसके बाद ये देखो आगे जैसे हमने सर्च करना है यहाँ पे टी, तो टी को सर्च करने के लिए हम यहाँ पे ये देखो इक्वल टू ये लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे सर्च, ये यहाँ पे हमने डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद फाइंड टेक्स्ट, क्या फाइंड करना है, इसको डबल कोट में लिखना है, टी को फाइंड करना है, ये टी लिखा। अगर टी को यहाँ पे हम स्मॉल में लिखेंगे तब भी हमें ये यहाँ पे टी की जो पोजीशन है उसको यहाँ पे बता देगा, क्योंकि ये केस सेंसिटिव नहीं है तो ये हमें ये रिज़ल्ट यहाँ पे दे देगा। यहाँ पे टी लिखा, लिखने के बाद इसको डबल कोट में बंद किया। बंद करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे इस सेल पे क्लिक करेंगे, ये देखो सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो है यहाँ पे एट्थ पोजीशन पे है, ये देखो one two three four five six, और ये जो है स्पेस ये भी काउंट किया जाता है सेवन, और ये एट पोजीशन पे आई है। सपोज करो अगर हम यहाँ पे फाइंड फंक्शन यूज़ करेंगे, ये देखो जैसे यहाँ पे हम लिखेंगे फाइंड, ये देखो फाइंड यहाँ पे आ गया, डबल क्लिक किया। फाइंड आने के बाद ये जो फार्मूला है ये केस सेंसिटिव है, तो अगर हम यहाँ पे टी को स्मॉल में करेंगे, ये कैपिटल में है और इसको स्मॉल में करेंगे तो ये देखो स्मॉल में किया, स्मॉल में करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे वैल्यू एरर यहाँ पे आ जाएगी। अगर हम इसको टी को यहाँ पे ये देखो डबल क्लिक किया और टी को यहाँ पे कैपिटल में करेंगे तो ये हमें यहाँ पे सही आंसर देगा। ये देखो यहाँ पे टी को हमने डिलीट किया और इसके बाद टी को कैपिटल में लिखा, लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ये यहाँ पे बता रहा है कि इसकी एट्थ पोजीशन यहाँ पे है। तो ये जो सर्च फंक्शन होता है ये केस सेंसिटिव नहीं होता है, जो भी हम यहाँ पे अपर केस या लोअर केस में लिखेंगे उसको यहाँ पे सर्च करके यहाँ पे हमें रिजल्ट मिलेगा। तो इसके बाद यहाँ पे हम substitute function को करेंगे। ये यहाँ पे डेटा दिया गया है, यहाँ पे हम substitute function को यूज़ करेंगे। तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है विपिन कुमार, तो कुमार की जगह यहाँ पे हम क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे सिंह लिखना चाहते हैं। तो substitute function के ज़रिए हम यहाँ पे सिंह लिख सकते हैं। तो इसको लिखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे इक्वल टू लिखेंगे, इसके बाद substitute ये लिखेंगे, ये देखो substitute यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे दिए गया है टेक्स्ट, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे। ये टेक्स्ट है यहाँ पे विपिन कुमार, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे सेल नेम आ जाएगा। इसके बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद इसके बाद यहाँ पे दिए गया है ऑल टेक्स्ट, तो ऑल टेक्स्ट जो है यहाँ पे कुमार है, इसकी जगह हम यहाँ पे सिंह लिखना चाहते हैं। तो कुमार में के जो है यहाँ पे कैपिटल में है, तो ये जो substitute function होता है ये केस सेंसिटिव होता है। तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है वैसे ही हम यहाँ पे लिखेंगे। तो इसको डबल कोट को स्टार्ट करेंगे।
डबल कोट को स्टार्ट करने के बाद के को कैपिटल में लिखेंगे, ये देखो कैपिटल में लिखा, इसके बाद कुमार, इसके बाद डबल कोट को बंद किया, बंद करने के बाद कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद आगे दिए गया है न्यू टेक्स्ट, तो न्यू टेक्स्ट इसकी जगह हम सिंह लिखना चाहते हैं तो डबल कोट को स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे सिंह। ये सिंह लिखा, सिंह लिखने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो substitute function के जरिए यहाँ पे विपिन कुमार, यहाँ पे विपिन सिंह, ये यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है इट इज़ वेरी फास्ट, यहाँ पे करेंगे स्लो। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे substitute function का यूज़ करेंगे। यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद सब्सटीट्यूट, ये substitute नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ये टेक्स्ट है, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे कोमा है, कोमा लगाएंगे। ओल्ड टेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है तो ओल्ड टेक्स्ट हम यहाँ पे फास्ट है, यहाँ पे स्लो करेंगे तो यहाँ पे फास्ट इसको डबल कोट में लिखेंगे। ये डबल कोट स्टार्ट किया, फास्ट लिखा, इसके बाद डबल कोट को बंद किया, डबल कोट को बंद करने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। फिर जो नया यहाँ पे टेक्स्ट चाहिए हमें वो लिखेंगे। ये देखो न्यू टेक्स्ट यहाँ पे दिए गए हैं तो न्यू टेक्स्ट यहाँ पे डबल कोट में लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे स्लो, ये स्लो लिखा, स्लो लिखने के बाद यहाँ पे डबल कोट को बंद करेंगे, बंद करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे आ जाएगा इट इज़ वेरी फास्ट, तो यहाँ पे आ जाएगा इट इज़ वेरी स्लो. इसके बाद substitute फार्मूला के ज़रिए हम यहाँ पे तीन बार यहाँ पे बी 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 लिखा हुआ है तो इसकी जगह हम यहाँ पे तीन बार ई लिखना चाहते हैं, तो ये हम यहाँ पे substitute फार्मूला के द्वारा करेंगे। यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद substitute, ये substitute यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया, इसके बाद टेक्स्ट, तो टेक्स्ट इसको सेलेक्ट करेंगे, ये टेक्स्ट आ जाएगा। इसके बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद यहाँ पे ओल्ड टेक्स्ट, तो ओल्ड टेक्स्ट को इसको डबल कोट में लिखा जाता है। डबल कोट लगाने के बाद ये जो बी यहाँ पे लिखा हुआ है तो यहाँ पे बी को हम यहाँ पे स्मॉल में लिखेंगे। तो जब हम बी को यहाँ पे स्मॉल में लिखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे रिजल्ट नहीं आएगा। ये देखो करके देखते हैं, ये बी यहाँ पे स्मॉल में लिखा, डबल कोट को बंद किया, बंद करने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। बी की जगह हमें तीन बार ई चाहिए तो यहाँ पे हम डबल कोट को स्टार्ट करेंगे, इसके बाद यहाँ पे कैपिटल में ई करेंगे और इसको डबल कोट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। तो ये देखो ब्रैकेट को बंद किया, बंद करने के बाद ये जो बी हमने यहाँ पे लिखा हुआ है ये स्मॉल में लिखा हुआ है, तो स्मॉल में लिखा हुआ है तो ये यहाँ पे हमें रिजल्ट नहीं देगा, ये जैसे ये लिखा हुआ है वैसा ही रिजल्ट हमें यहाँ पे देगा, क्योंकि ये जो है substitute function ये एक केस सेंसिटिव है, जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है वैसा हम यहाँ पे लिखेंगे तभी ये रिजल्ट देगा, यही वैल्यू हम यहाँ पे शो करेगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है वैसे यहाँ पे आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे डबल ई यहाँ पे करना चाहते हैं तो बी को कैपिटल में लिखेंगे। ये देखो फार्मूला को दोबारा ओपन किया, ओपन करने के बाद यहाँ पे बी स्मॉल में लिखा हुआ है, यहाँ पे कैपिटल में बी लिखेंगे। ये देखो कैपिटल में बी लिखा, तो कैपिटल में बी लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो बी की जगह यहाँ पे तीन बार यहाँ पे ई लिखा हुआ आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद अब ये देखो यहाँ पे ये जो है, ये देखो बी की जगह यहाँ पे तीन बार ये कैपिटल में ई यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आगे दिया गया है बॉबी, तो बॉबी की स्पेलिंग यहाँ पे गलत है, यहाँ पे बी ओ बी वाई ये हम करना चाहते हैं, तो इसको करने के लिए यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद substitute, ये substitute आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया टेक्स्ट, तो इस टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद कॉमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद कौन सा हमने यहाँ पे करेक्टर चेंज करना है, तो ए चेंज करना है, तो इसको डबल कोट में लिखेंगे। ये ए, ए को डबल कोट में लिखा, डबल कोट में लिखने के बाद आगे यहाँ पे फिर कॉमा है तो कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद न्यू टेक्स्ट, तो न्यू टेक्स्ट जो है यहाँ पे ओ करना चाहते हैं तो इसको डबल कोट स्टार्ट किया और यहाँ पे ओ लिखा। ओ लिखने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे, बंद करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे वो भी ये जो स्पेलिंग है यहाँ पे सही होके यहाँ पे आ जाएगी। तो इस तरह हम यहाँ पे substitute function का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने search function और substitute function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।